हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल Jacpur पे। बच्चों आज के इस वीडियोस में हम डिस्कस करने वाले हैं वर्ग 11 यानी वर्ग कक्षा 11 का itihas का हम लोग जो है सेट 2 करने वाले हैं, ठीक है। और इसके पहले भी सेट 1 आपके चैनल पे अपलोड है, यदि आप लोगों ने नहीं देखा है तो चैनल पे जाइए, चैनल पे जाने के बाद आप अपने प्लेलिस्ट पे जाइएगा, वहाँ से आप अपने अलेवेंथ क्लास वाले फोल्डर को चुनिएगा, वहाँ पर आपको आपके वीडियोस दिख जाएगा, ठीक है बच्चों। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का क्लास। क्लास शुरू करने से पहले आप लोगों से निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी के बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा नेक्स्ट वीडियोस पाने के लिए, ठीक है बच्चों। तो चलिए हमारा जो पहला सवाल है आपके स्क्रीन पर दिख रहा है। पहला सवाल आपसे पूछा गया है, मेसोपोटामिया का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? आपके ऑप्शंस हैं दो नदियों के बीच की भूमि, ऑप्शन बी जंगल की भूमि, ऑप्शन सी बंजर भूमि या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दो नदियों के बीच की भूमि। नेक्स्ट सवाल है बच्चों हमारा, असरिया सभ्यता की राजधानी कहाँ थी? आपके ऑप्शन है बेबीलोन, बी मिस्र, सी चीन, डी या मारी। तो बच्चों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बेबीलोन, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब होगा, ठीक है। नेक्स्ट है, सुमेर का शाब्दिक अर्थ क्या है? आपके ऑप्शंस में है ईंटों से बना शहर, बी पत्थरों से बना शहर, सी मिट्टी से बना शहर, डी इनमें से कोई नहीं, ठीक है बच्चों। तो सुमेर शब्द का शाब्दिक अर्थ आपको बताना है, तो सुमेर शब्द का शाब्दिक अर्थ हो जाएगा ईंटों से बना शहर। जिस शहर को ईंटों से बनाया जाता है उसे ही हम लोग क्या करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट सवाल हम नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं। चलिए चौथा सवाल है हमारा कि मेसोपोटामिया की सभ्यता में जो पट्टिकाएं पाई गई है उनमें किन जानवरों के चित्र की प्रधानता है? ठीक है, बैल की है, रोटियां हैं या मछलियां हैं, ठीक है, किन जानवरों के चित्र की प्रधानता है? तो आप देखिए यहाँ पर आपको इसमें से बोला है बैल है, मछली है, रोटियां हैं, तो इनमें से क्या है कि सभी इसमें पाया गया है, ठीक है। तो आप क्या कीजिए, इसका सही आंसर अगर देना है तो आप ऑप्शन नंबर डी का चयन कीजिए, ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, कुम्हार के चाक का आविष्कार किस सभ्यता की देन है? कुम्हार की जो चाक होती है उसकी किस सभ्यता के देन है बच्चों? तो इसका सही जवाब हो जाएगा मेसोपोटामिया की सभ्यता, ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब होगा। छठा सवाल है हमारा, मेसोपोटामिया की प्रमुख उपज वाली फसल कौन सी है? गेहूं है, जौ है, मटर है या इनमें से सभी है? ठीक है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा बच्चों option number A, option number A इसका सही जवाब है गेहूँ, ठीक है। नेक्स्ट सातवां सवाल है हमारा, झूलते बाग किस सभ्यता की देन है? झूलते बाग किस सभ्यता की देन है? माया सभ्यता है, बेबीलोन की सभ्यता है, हड़प्पा सभ्यता है या मिस्र की सभ्यता है? ठीक है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा बेबीलोन की सभ्यता, ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है हमारा, बेबीलोन में झूलते हुए बाग का निर्माण किस शासक ने करवाया था? तो बेबीलोन में झूलते हुए बाग का निर्माण किसने किया था? नबू, नबूकदनेस्सर ने, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है।
नेक्स्ट है हमारा, किस पुस्तक में जल प्लावन की घटना आती है? बाइबल में, गीता में, ओल्ड टेस्टामेंट में या इनमें से कोई नहीं? ठीक है बच्चों, तो इसका सही जवाब हो जाएगा बाइबल में। किस में आती है बच्चों? बाइबल में। नेक्स्ट है हमारा, मिस्र की सभ्यता का विकास किस नदी के किनारे हुआ है? नील नदी, दजला नदी, सिंधु नदी या फिर फ्रात नदी? ठीक है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा बच्चों नील नदी। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब होगा, नील नदी के किनारे हुआ था। तो नेक्स्ट सवाल है बच्चों हमारा, रोमन साम्राज्य में नाइट किन्हें कहा जाता था? रोमन साम्राज्य था तो उसमें नाइट किसे कहा जाता था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अश्वरोहियों को। नेक्स्ट है, जब रोम जल रहा था तो रोम का कौन सा शासक बांसुरी बजा रहा था? ठीक है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा बच्चों ऑप्शन नंबर सी, नीरो। कौन था? Option number C, Nero. Next है बच्चों, पेपिरस कहाँ पाया जाता था? पेपिरस कहाँ पाया जाता था? तो इसका सही जवाब होगा बच्चों नील नदी के किनारे। कहाँ पाया जाता था बच्चों? नील नदी के किनारे पाया जाता था। नेक्स्ट सवाल है बच्चों हमारा, रोम का इतिहास किसने लिखा था? रोम का इतिहास किसने लिखा था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा टाइटस लीवी ने। किसने लिखा था? टाइटस लीवी ने। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट है हमारा, जुलाई माह का नाम किसके नाम पर पड़ा? जुलाई नाम महीना का जो नाम है वो किसके नाम पर पड़ा आपको बताना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा बच्चों जूलियस सीजर के नाम पर। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। सोलहवां सवाल है बच्चों हमारा, रोमन साम्राज्य के राजनीतिक इतिहास के तीन मुख्य खिलाड़ी कौन थे? ठीक है, तीन मुख्य खिलाड़ी कौन थे? तो इसमें जो तीनों नाम आपको दिया गया है ये तीनों उसके मुख्य खिलाड़ी थे, इसलिए इसका आंसर किया जाने वाला है ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, सत्रहवां सवाल देखिए, दीनी रियस, दीना रियस क्या था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा बच्चों चांदी का सिक्का। चांदी का क्या रखना है बच्चों? सिक्का, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से किसे रोमन साम्राज्य का हृदय कहा जाता है? अठारह का क्या होगा बच्चों? ऑप्शन नंबर सी भूमध्य सागर, ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। उन्नीसवां सवाल है बच्चों, स्पेन डैश व्यापार के लिए प्रसिद्ध था। स्पेन किस व्यापार के लिए प्रसिद्ध था? तो जैतून के तेल के लिए प्रसिद्ध था। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट है हमारा, पेपाइरस यानी पेपिरस क्या था? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, एक पौधा था। क्या था बच्चों? एक पौधा था। अगला सवाल है बच्चों हमारा, हजरत मोहम्मद साहब का जो जन्म है वो कब हुआ था? ठीक है, तो आपके ऑप्शंस हैं 460 ईस्वी में, 570 ईस्वी में, 622 ईस्वी में या 670 ईस्वी में। तो बच्चों इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी होगा। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब होगा। ठीक है, नेक्स्ट, पैगंबर मोहम्मद साहब का वास्तविक नाम क्या था? आपको बताना है। आपके ऑप्शन है बच्चों A Ahmad, B Hasan, C Hussain, D Arif. ठीक है बच्चों, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अहमद।
नेक्स्ट सवाल है बच्चों हमारा, जिम्मी किसे कहा गया है? जिम्मी किसे कहा गया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा बच्चों ऑप्शन नंबर सी, ईसाइयों और यहूदियों को। नेक्स्ट है हमारा, हिजरी संवत का आरंभ कब से होता है? हिजरी संवत का जो आरंभ होता है वो कब से होता है? तो बच्चों इसका सही जवाब हो जाएगा 622 ईस्वी से। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा, अलबरूनी ने किस पुस्तक की रचना की थी? अलबरूनी ने किस पुस्तक की रचना की थी? तो इसका सही जवाब हो जाएगा Tahqiq e Hind, option number D. Option number D इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट सवाल है बच्चों हमारा छब्बीसवां सवाल, नाई फारसी कविता का जनक किसे माना जाता है? तो इसका सही जवाब होगा रुदकी। कौन होगा बच्चों? Rudaki, option number C. Next है बच्चों हमारा, निम्नलिखित में भूगोलवत्ता कौन थे? ठीक है, यानी इन नामों में जो भूगोलवत्ता कौन थे? तो इसका होगा अल ख्वारिज्मी। क्या होगा बच्चों? Al Khwarizmi, option number C. Next, Mohammad साहब की पत्नी का नाम क्या था? ठीक है बच्चों, तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number A, Khadija, option number A. Next, किसने दूरबीन और कुतुबनुमा का आविष्कार किया था? किसने दूरबीन और कुतुबनुमा का आविष्कार किया था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा बच्चों चीनियों ने, ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है, गजनी सल्तनत का संस्थापक कौन था? गजनी सल्तनत का संस्थापक कौन था बच्चों? तो इसका सही जवाब होगा Mahmud Ghaznavi, option number C इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है हमारा, लुई चौदहवां के निरंकुशतम राजतंत्र को किसने संभव बनाया था? 31। तो बच्चों इसका सही जवाब होगा रिश्लू और मेजारिन ने, ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है बच्चों हमारा बत्तीसवां सवाल, सामंती व्यवस्था का मुख्य आधार क्या था? भूमि था, सेवा था, सेना था या फिर व्यापार था? तो बच्चों जो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, सेवा था। ठीक है, नेक्स्ट, डॉन क्विजोट उपन्यास में किस वर्ग की प्रमुखता से चित्रण किया गया था? नाइटों का, बैरनों का, बिशपों का, फ्रायरों का। ठीक है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा नाइटों का, ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है हमारा बच्चों, रोमन चर्च का प्रधान कौन होता था? पॉप, बिशप, पादरी या फिर फ्रायर। ठीक है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा बच्चों pope, option number A. Next, tithe किस प्रकार का कर था? भूमि कर था, व्यापारिक कर था, धार्मिक कर था या फिर सैनिक कर था? तो बच्चों इसका जो सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी है, धार्मिक कर। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा, धर्म सुधार आंदोलन के सर्वप्रथम प्रवर्तक कौन थे? धर्म सुधार आंदोलन के सर्वप्रथम प्रवर्तक कौन थे? 36 इसका आंसर है बच्चों मार्टिन लूथर। कौन थे बच्चों? Martin Luther King, option number A. Next, थर्टी सेवन नंबर सवाल है बच्चों हमारा, धर्म सुधार आंदोलन की शुरुआत कहाँ हुई थी? धर्म सुधार आंदोलन की शुरुआत कहाँ हुई थी? तो इसका सही जवाब हो जाएगा बच्चों जर्मनी में। कहाँ हुई थी? जर्मनी में। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है बच्चों हमारा, सामंती, सामंतवादी अधिकृत व्यवस्था की सबसे छोटी इकाई क्या थी? आपके ऑप्शंस हैं नाइट, मेयर, फाइव या इनमें से कोई। तो इसका सही जवाब हो जाएगा knight, option number A. Next सवाल है हमारा, गुलाबों की लड़ाइयाँ कहाँ हुई थी? फ्रांस में, इंग्लैंड में, जर्मनी में या फिर रूस में? ठीक है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा बच्चों इंग्लैंड में। कहाँ हुई थी? इंग्लैंड में। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है। नेक्स्ट चालीसवां सवाल और आखिरी सवाल है हमारा, डिवाइन कॉमेडी के लेखक कौन है? दांते, होमर, शेक्सपियर या फिर चौस। तो बच्चों इसका सही जवाब हो जाएगा दांते। कौन होगा बच्चों? दांते, ऑप्शन नंबर ए। दांते का स्पेलिंग बच्चों इस तरह से होगा, ठीक है, इस तरह से होगा दांते, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं बच्चों आपको आज का ये क्लास बिल्कुल पसंद आया है। क्लास पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पे यदि पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसा नहीं है कि आप Class 11 में हैं तो सिर्फ आपको ही फ़ायदा मिलेगा इस चैनल के द्वारा, आपके नीचे आपके जितने भी छोटे भाई बहन हैं सबको इससे फ़ायदा मिलने वाला है। तो आप इस चैनल को शेयर कीजिए अपने रिश्तेदारों में, अपने नज़दीकी दोस्तों में। चलिए मिलते हैं हम अपने अगले क्लास में। Thank you.